आज हम बनाएँगे एक ऐसी सब्ज़ी की रेसिपी जिसे आप कुछ मिनटों में बनाकर तैयार कर सकते हैं। बड़ी मज़े की बनती है, देखिए कितनी टेस्टी लग रही है। तो अगर अचानक से मेहमान घर में आए ना, तब आप ये रेसिपी ट्राई करना, फटाफट बनती है और बहुत ही शानदार, मज़ेदार। सब्ज़ी बनाने के लिए थोड़ा सा डाले तेल कढ़ाई में, इसमें डाले थोड़ा सा ज़ीरा, दो डाले हरी इलायची, दस से बारह काली मिर्ची के दाने, दो तेज़पत्ता, दो लौंग और एक बड़ी इलायची। उसके बाद दो बड़े साइज़ की रफली चॉप की हुई प्याज इसमें डालें, दो मिनट के लिए भूनें, फिर लहसुन अदरक डालें अपनी पसंद के हिसाब से। इन्हें भी भूनें तकरीबन दो मिनट के लिए मीडियम हीट पर। ये सब्ज़ी फटाफट बनती है, कुछ ताम झाम आपको करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद डालें रफली चॉप्ड टमाटो दो बड़े साइज़ के और कुछ भीगे हुए काजू और थोड़ा सा नमक स्वाद के हिसाब से डालें और इनको मीडियम हीट पर पका लें। तब तक पकाना है जब तक कि ये टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए। तो काजू डालना टोटली ऑप्शनल है, आप इसकी जगह खरबूजे के बीज डाल सकते हैं, खसखस डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए काजू डालने के बाद ये पानी जो है जब तक अच्छे से सूख नहीं जाता तब तक हम सब्जी को जो ग्रेवी है उसे पका लेंगे। अब यहाँ पर लिए मैंने उबले हुए आलू तकरीबन 250 ग्राम और जितने आलू है उतना ही ले ले पनीर। दोनों चीज़ों की मात्रा बराबर रखें। इसमें हरा धनिया, हरी मिर्ची, रूटीन के मसाले हैं, लाल मिर्ची का पाउडर है, गरम मसाला, कसूरी मेथी, काली मिर्ची का पाउडर, कॉर्नफ्लावर है और तीन टेबल स्पून है मैदा। कॉर्नफ्लावर जिसे हम चाइनीज़ बनाने में इस्तेमाल करते हैं वही डालें तीन टेबल स्पून और तीन टेबल स्पून डालेंगे मैदा। दोनों चीज़ों की मात्रा बराबर रखें। उसके बाद इस डो को अच्छे से नीड करें, नमक मसाले सब स्वाद अनुसार डालें इसमें। उसके बाद नीड कर लीजिए, एकदम चिकना बना लीजिए इसे और फिर थोड़ा थोड़ा हाथों पर घी तेल लगाकर इसकी बॉल्स बना लीजिए। बॉल्स के अंदर स्टफिंग करना टोटली ऑप्शनल है। मैंने काजू किशमिश की स्टफिंग की है जो कि बहुत मज़ेदार लगती है। उसके बाद मीडियम हीट पर तेल को गर्म करें और एक एक करके इन बॉल्स को फ्राई कर लीजिए सुनहरा होने तक। तो इन बॉल्स को हाई फ्लेम पर फ्राई ना करें और एक साथ कम से कम आठ से नौ बॉल्स फ्राई कीजिएगा, तभी ये बढ़िया सिकती हैं। अब ये मसाला पककर तैयार है, बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। इसमें से खड़े मसाले जैसे कि तेज़पत्ता वगैरह निकाल दे और इसका फाइन पेस्ट बना ले। तो यहाँ पर ये बॉल देखिए कितनी बढ़िया लग रही है। आप चाहे तो इन्हें एज ए snacks भी सर्व कर सकते हैं, बहुत मज़ेदार लगती है। अभी जो मसाला हमने पीसा था इसे छान कर तैयार करेंगे। छानना ज़रूरी है क्योंकि जो खड़े मसाले हैं, जो टमाटर प्याज के रेशे हैं वो निकल जाएँगे। अब वापस से दूसरी कढ़ाई में डालेंगे तेल अपनी पसंद के हिसाब से। इसमें डालेंगे एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, एक टेबल स्पून कसूरी मेथी, आधा चम्मच गरम मसाला, धनिया का पाउडर, नमक और थोड़ी सी चीनी और काली मिर्ची का पाउडर। उसके बाद इस मसाले को अच्छे से मिक्स करेंगे। हल्दी वगैरह कुछ ना डालें। आधा कप दूध डालें या फिर दो टेबल स्पून ताज़ी मलाई डालें या फिर फ्रेश क्रीम डालें और अच्छे से मिला दें। और ये बटर डाला है मैंने, बटर की जगह घी भी आप डाल सकते हैं। अब इस मसाले को लो फ्लेम पर तब तक पका लें जब तक कि इससे घी रिलीज ना हो जाए। तो देखिए लाल लाल सा घी निकल रहा है अभी इसमें से। अब ये फ्राइड बॉल इसमें रखते हैं, थोड़ा सा धनिया डालें और ढक्कन लगाकर तकरीबन तीन मिनट के लिए धीमी आंच पर इन्हें पकाएं। पकाते हुए बार बार ना चलाएं, बस ढक्कन लगाकर छोड़ें। और ये देखिए ये करी बनकर तैयार है। ऊपर से थोड़ी सी फ्रेश क्रीम, थोड़ा सा धनिया डालें और गर्मा गर्म सर्व कीजिएगा। जब ऐसा कोरमा रिलीज हो जाए ना तब गैस की फ्लेम करें बंद। बहुत मज़े की बनी है, बहुत शानदार बनी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।